hello friends, कैसे हो? मेरा नाम है संजीव मजोत्रा और आज हम जो बात करने जा रहे हैं, आज बात करेंगे ऑर्गेनिक Chemistry से। और ये ऑर्गेनिक Chemistry का जो आज हम टॉपिक डिस्कस करेंगे वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है और ये एक बेस है, ठीक है। बेसिक सी नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है क्योंकि जब भी ऑर्गेनिक Chemistry में रिएक्शंस आएंगी उसमें जो भी हमारे जो आज हम जो पढ़ने जा रहे हैं, बेसिक चीज़ें पढ़ने जा रहे हैं, ठीक है, जो हम मैकेनिज्म पढ़ेंगे या जो भी टॉपिक पढ़ेंगे वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी होगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा जब आप पूरी ऑर्गेनिक Chemistry पढ़ोगे, चाहे वो 11th की हो, चाहे वो 12th की हो, चाहे वो बीएससी की हो, चाहे कहीं पे भी आप Chemistry को पढ़ेंगे। तो ये इस तरीके की जो आपको आज जो हम टॉपिक पढ़ेंगे जिसका नाम है nucleophillic Substitution reactions, ठीक है। तो इसका कॉन्सेप्ट आपको अच्छे से क्लियर होना चाहिए, ठीक है। अगर आपको क्लियर होगा, क्योंकि बार बार जब आएगा आगे न्यूक्लियोफिलिक क्या होती है, सब्स्टिट्यूशन क्या होती है, तो ये चीजें आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। तो आज हम जस्ट फोकस किस पे करने वाले हैं, nucleophillic Substitution reactions, ठीक है। तो चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं। जैसे मैंने कहा कि आज हम जो टॉपिक पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे nucleophillic Substitution reactions, ठीक है। अब यहाँ पे वर्ड आए nucleophillic Substitution. अब ये न्यूक्लियोफिलिक, न्यूक्लियोफाइल क्या होते हैं, ठीक है। अब सब्स्टिट्यूशन क्यों लगा दिया यहाँ पे, ये छोटी छोटी चीजें आपको पता होनी चाहिए क्योंकि आप सीधे डायरेक्टली चले जाते हैं nucleophillic Substitution reaction, ये करो जी, ऐसे करो जी, नहीं पता चलता। जब तक स्टूडेंट्स को छोटी छोटी चीजें नहीं पता होंगी तब तक उनको आगे ऑर्गेनिक Chemistry में प्रॉब्लम आने वाली है, ठीक है। मैक्सिमम बच्चों को शायद ये आता भी हो, nucleophillic Substitution reaction पढ़ी भी होगी, पर आज हम इसको बेसिक सा समझेंगे कि एक्चुअल में ये एक बहुत ग्राउंड लेवल पे हम पढ़ने जा रहे हैं, बेस बेसिक ही पढ़ेंगे कि एक्चुअल में ये चीज है क्या, ठीक है। तो सबसे पहले तो हम बात करें कि न्यूक्लियोफिलिक, न्यूक्लियोफाइल क्या है, न्यूक्लियोफाइल क्या है जिसमें हम नेगेटिव चार्ज आ जाता है, ठीक है। जैसे एक सिंपल सी एग्जांपल है ये nucleophillic Substitution है। अगर मैं एक सिंपल एग्जांपल हूं, जैसे हम ट्वेल्थ में पढ़ेंगे हेलो अल्केन्स, ठीक है, हेलो अल्केन्स, हेलोरीन्स पढ़ेंगे, उसमें हमारे पास एक मैं रिएक्शन सिंपल सी लिखता हूं और मैं ऐसे करूंगा R X plus K O H aqueous. R X मतलब आर एक्स में कोई भी अल्काइल ग्रुप हो सकता है, अल्काइल मतलब मिथाइल, इथाइल, प्रोपाइल, कुछ भी हो सकता है। चलो मैं यहाँ पे सी एच थ्री ले लेता हूं। आर का मतलब अल्काइल ग्रुप, are का मतलब कोई भी अल्काइल ग्रुप। अल्काइल ग्रुप क्या होता है, देखो अब छोटी छोटी चीजें पता चलती चलती रहनी चाहिए आपको। जैसे सी एच फोर है, मीथेन है, मीथेन से एक हाइड्रोजन निकल जाएगा तो ये बन जाता है सी एच थ्री, तो ये बन गया मिथाइल ग्रुप। अल्काइल का कौन सा ग्रुप बना, अल्काइल में कौन सा, अल्काइल की कौन सी एग्जांपल, मिथाइल।
एक कार्बन मिथाइल, दो आ जाएंगे इथाइल, तीन आएंगे प्रोपाइल। ठीक है, बना कहां से? मीथेन से बना। मीथेन का एक हाइड्रोजन निकाला और सी एच थ्री बन गया, तभी मीथेन से इसका नाम बन गया मिथाइल। ठीक है, मतलब अल्केन को, अल्केन का एक हाइड्रोजन रिमूव किया और बन गया अल्काइल, और अल्काइल का कौन सा? मिथाइल। ठीक है, तो ये मैंने आपको यहाँ पे थोड़ा सा समझाया, हालांकि ये सभी बच्चों को पता होगा, पर कुछ ऐसे भी होंगे दस पंद्रह परसेंट जिसको ये भी चीज नहीं पता होगी। अब एक्स क्या है? एक्स क्या है? कोई भी हेलोजन। ठीक है, एक्स हेलोजन क्या होते हैं? जो हमारे अगर ग्रुप की बात करें, सेवनटीन ग्रुप जो होता है हमारा हेलोजन्स, ठीक है, उसमें क्या है? Chloro, fluoro, fluoro, chloro, bromo, iodo, ये सारे क्या हैं हमारे हेलोजन्स। ठीक है, अब यहां पे मैं मान लो यहां पे मैं ले लेता हूं C H three C L R C H three X C L. अब, अब यहां पे क्या किया, ये क्या है पॉजिटिव और ये क्या होता है नेगेटिव। सी एल क्या है नेगेटिव, नेगेटिव ये, ये भी क्या है न्यूक्लियोफाइल। सी एल नेगेटिव क्या है न्यूक्लियोफाइल, एक इसका पोर्शन क्या है पॉजिटिव, एक क्या है नेगेटिव, और ये नेगेटिव क्या है न्यूक्लियोफाइल। अब यहां पे भी के ओ एच है, ठीक है, इसका भी एक पॉजिटिव एक नेगेटिव, पर ये कौन सा एक्वस। अब यहां पे क्वेश्चन आएगा, <clears throat> यहाँ पे एक्वस भी लेते हैं, कई बार अल्कोहलिक लेते हैं, यहाँ पे एक्वस कई बार अल्कोहलिक लेते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज समझने वाली है कि एक्वस से क्या होता है, अल्कोहलिक से क्या होता है। जब हम एक्वस के ओ एच डालेंगे तो न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शंस होती है, अगर हम अल्कोहलिक डालेंगे तो एलिमिनेशन रिएक्शंस होती है। अब यहां पे क्या हुआ, ये भी न्यूक्लियोफाइल है और ये भी एक न्यूक्लियोफाइल है, ये भी न्यूक्लियोफाइल, ये भी न्यूक्लियोफाइल। एक न्यूक्लियोफाइल दूसरे को रिप्लेस कर देता है, सब्स्टिट्यूट कर देता है, एक न्यूक्लियोफाइल दूसरे को सब्स्टिट्यूट कर देता है। कौन? तभी हम इसका नाम क्या रहा है nucleophilic substitution. Nucleophilic substitution मतलब नेगेटिव ने नेगेटिव को क्या किया, रिप्लेस किया, मतलब स्ट्रॉन्ग बंदे ने वीक को रिप्लेस कर दिया और खुद आके वहां पे आके बैठ गया। ठीक है, K O H, alcoholic K O H डाला मैंने, समझ गए। <clears throat> ठीक है, इसको अगर नहीं साफ नहीं नजर आ रहा तो मैं यहां पे अच्छे से लिखता हूं एक्वस। ठीक है, तो अब बनेगा क्या, सी एच थ्री, ये के और सी एल, ये के और सी एल बाहर निकल जाएंगे, ये के और सी एल बाहर निकल गए, के सी एल बाहर आ गया। ये तो मैं समझा रहा हूं, ये अभी यहां आएंगे हम। तो बचा क्या, सी एच थ्री और इसके साथ क्या लगेगा ओ एच, मीथेनॉल बन गया। ये रिएक्शन, सिंपल सी रिएक्शन लेने का मकसद क्या था हमारा, यही था कि आपको सिंपल पता चले कि सब्स्टिट्यूशन, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन क्या होती है। न्यूक्लियोफिलिक मतलब न्यूक्लियोफाइल सब्स्टिट्यूट होगा, वीक को रिप्लेस करके स्ट्रांग बंदा, जैसे बस में जा रहे हो तो एक कोई ऐसे भारी सा गुंडा सा बंदा आ जाए और वो बेचारा वीक सा बंदा उसको उठाएगा, ओए उठ यहाँ से, उसको उठा के सीट से उठा के साइड में करो, खुद आके बैठ जाए। वैसे ही यहाँ पे OH क्या करेगा, Cl को उठाएगा और कहेगा भाई तू तो बाहर चल और मैं आप तुम्हारी सीट पे यहाँ पे बैठ जाऊंगा। यहाँ पे CH3OH बन गया। हुआ क्या, एक न्यूक्लियोफाइल है, न्यूक्लियोफाइल क्या है, नेगेटिव जिस पे आ जाए, जिसपे नेगेटिव है। इलेक्ट्रोफाइल क्या होता है, जिसपे पॉजिटिव होता है। अब OH ने Cl को रिप्लेस कर दिया तो ये क्या बन गया, CH3OH और ये KCl। अब यहाँ पे हुई क्या रिएक्शन, क्या हुई ओवरऑल, हालांकि जब हम हेलोअल्केन हेलोएरीन्स पढ़ेंगे उसमें ये सारी चीजें आएंगी। अभी हम बात करें सिर्फ इस टॉपिक पे, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन पे। तो क्या हुआ, मीथेनॉल बन गया। अब ये चीज हुई कैसे, कैसे होती है, मैकेनिज्म क्या होती है। अब इसमें भी हमारे पास दो तरीके की सब्स्टिट्यूशन रिएक्शंस आती हैं। वो कौन सी आती है, जो आपने सुनी भी होगी, SN1, SN1 और SN2, SN1 और SN2 reactions। SN1 का मतलब क्या है, सब्स्टिट्यूशन न्यूक्लियोफिलिक, सब्स्टिट्यूशन न्यूक्लियोफिलिक यूनिमोलिकुलर, या, या वन क्यों डाला, वन, वन क्या शो कर रहा है, फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन। वन क्या शो कर रहा है, first order, first order reaction. Substitution nucleophilic unimolecular बोलते हैं या हम बोलते हैं first order reaction, substitution nucleophilic first order reactions. मैं शॉर्ट में लिख रहा हूं। यहां पे SN2 क्या हुआ, सब्स्टिट्यूशन न्यूक्लियोफिलिक सेकेंड ऑर्डर, जिसे हम बाइमोलिकुलर भी बोलते हैं, बाइमोलिकुलर रिएक्शंस या second order reactions. Substitution nucleophilic, substitution nucleophilic, ये फर्स्ट ऑर्डर, ये क्या होती है सेकंड ऑर्डर। अब इसे वन बाय वन डिस्कस करते हैं मैकेनिज्म के साथ कि सब्स्टिट्यूशन फर्स्ट ऑर्डर क्या है और सब्स्टिट्यूशन न्यूक्लियोफिलिक सेकंड ऑर्डर क्या होती है। चलिए अब देखते हैं। अब जैसे हम देखें एक एग्जाम्पल को, ये एग्जाम्पल लेके चलते हैं आर एक्स, ये भी आर एक्स ही है, पूरे का पूरा ये अल्काइल ग्रुप और ये एक्स, ठीक है। एक्स हमने ले लिया यहाँ पे बी आर और ये एक ले लिया न्यूक्लियोफाइल ओ एच नेगेटिव। अब होता क्या है जनरल रिएक्शन में, ये हमारा टर्शरी ब्यूटाइल ब्रोमाइड है। ये क्या है, टर्शरी, टर्शरी ब्यूटाइल ब्रोमाइड।
ठीक है, अब क्या होगा, मैंने क्या कहा कि इस न्यूक्लियोफाइल को ये वाला न्यूक्लियोफाइल रिप्लेस कर देगा। अगर रिप्लेस करेगा तो यहां पे क्या आएगा फिर C H three C C H three C H three, ये मैं टर्शरी क्यों लिया ये भी बताऊंगा मैं, OH और ये हमारा Br बाहर चला गया। एक न्यूक्लियोफाइल ने इस न्यूक्लियोफाइल को रिप्लेस करके और खुद आके वहां पे आके लग गया और उसको रिप्लेस कर दिया, सब्स्टिट्यूट कर दिया और खुद आके वहां पे फिट हो गया। अब ये रिएक्शन SN1 है, SN1 मतलब फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन। ये कौन सी है? First order. फर्स्ट ऑर्डर क्या होती है वो भी बताऊंगा, फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन क्या होती है इसके बारे में लेटर डिस्कस डिस्कस करते हैं अभी। अब ये मैंने टर्शरी क्यों लिया, ये भी कारण है कि टर्शरी क्यों लिया, प्राइमरी क्यों नहीं लिया एग्जांपल यहाँ पे। अब पहले जनरल से एग्जांपल समझो कि ये मैंने क्या लिया, एक अल्काइल हैलाइड लिया जिसे हम हेलोअल्केन भी बोलते हैं। कौन सा लिया? टर्शरी ब्यूटाइल ब्रोमाइड, और उसको एक न्यूक्लियोफाइल से, स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल से रिप्लेस कर दिया और ऐसी रिएक्शन बन गई। अब जब भी SN1 का अगर हम मैकेनिज्म देखें, आज हम SN1 ही करेंगे, अगले लेक्चर में SN2 करेंगे, अच्छे से आज SN1 को एक्सप्लेन करते हैं, ठीक है। अब हुआ क्या कि जब OH इसको रिप्लेस करता है, क्या एक ही स्टेप में उसे रिप्लेस कर देता है, ऐसे लगा और फटाफट रिप्लेस करेगा? नो। SN1 में क्या होता है कि रिएक्शन दो स्टेप में होती है। कितने स्टेप्स में होती है? टू स्टेप्स में। अब टू स्टेप्स में होगी, वो हम आगे मैकेनिज्म पढ़ने लगे। टू स्टेप्स में होगी, एक जो फर्स्ट होगा उसमें एक स्टेप जो होगा वो स्लो होगा और दूसरा स्टेप क्या होगा, फास्ट होगा। हमेशा ये चीज याद रखना कि जो स्लो स्टेप होता है वो रेट डिटरमिन्ड स्टेप होता है, जिससे आप रेट का रेट को पता कर सकते हो जो स्लो होगा, एक फास्ट होगा एक स्लो होगा, ठीक है। चलिए हम अब पहले देखते हैं फटाफट से वो अपनी। अब इसमें पहले स्टेप में क्या है कि फर्स्ट स्टेप जो होगा हमारा वो क्या है, यहाँ पर हमने टर्शरी ब्यूटाइल ब्रोमाइड लिया, मतलब टर्शरी जो कंपाउंड लिया उसकी जब आयनाइजेशन होगी, पहले स्टेप पे आयनाइजेशन होगी, पहले वो OH के साथ रिएक्ट नहीं करेगा, पहले खुद ही वो आयनाइज होगा। अब ये आयनाइज होके तो क्या बनेगा, ऐसे बनेगा कुछ Br नेगेटिव, ऐसे। अब ये क्या बना, Br नेगेटिव अलग हुआ, खुद आयनाइज हुआ और ये न्यूक्लियोफाइल अलग हुआ और ये क्या चीज बन गई, क्या बनी, ये आपने देखा होगा वीडियो, नहीं पता तो देख लेना, कार्बोकेटाइन। ये क्या बन गया, पॉजिटिव कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज आए तो क्या होता वो कार्बोकेटाइन, ठीक है। इसकी वीडियो मैंने आपको आई बटन पे भी लिंक दूंगा, वहां पे आप कार्बोकेटाइन का वीडियो देखिए, इस कॉन्सेप्ट को भी समझिए, ये ऑर्गेनिक में बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। अब ये हमारा क्या बना, टर्शरी कार्बोकेटाइन बन गया।
अब ये स्टेप में खास क्या चीज थी, ये स्टेप स्लो होता है। ये कौन सा स्टेप है? Slow, slow step. अब हमेशा ये चीज याद रखना, जो स्लो स्टेप होता है वो क्या होता है, that is a rate determined step. Rate determined मतलब जिससे आप रेट के बारे में पता कर सकते हो। रेट नहीं कि प्राइस के बारे में कह रहा, रेट मतलब स्पीड के बारे में, उसके कि रिएक्शन स्लो हो रही है फास्ट, रेट आपको पता चलेगा। ठीक है, इसे मैं एक बहुत ही एक एग्जांपल के साथ समझाता हूं। जैसे मैं कहूं कि अगर एक बहुत ही बाइक बहुत तेजी से जा रही है और मैं कहूं कि उसकी नंबर प्लेट पड़ी है आपने, आप कहोगे मुझे नंबर प्लेट नजर नहीं है क्योंकि बहुत फास्ट थी। अगर मैं कहूं बहुत स्लो, दस की स्पीड से बीस की स्पीड से अगर बाइक जा रही हो तो वो क्या होगी, आप उसकी नंबर प्लेट अच्छे से देख सकते हो। मतलब रेट का पता हमने कर दिया जब वो बाइक स्लो थी। वैसे ही रिएक्शन में भी दो तरह के दो, दो स्टेप्स हैं, एक फास्ट है और एक स्लो है। स्लो में हमें रेट के बारे में, रिएक्शन के रेट के बारे में पता चलेगा। तो हम जब हम <clears throat> rate निकालेंगे तो इसको लेंगे, इस स्टेप को मानेंगे। अब ये, ये तो हो गया हमारा स्टेप वन। अब स्टेप टू क्या है? अब स्टेप टू क्या है? ये बना कार्बोकेटाइन, ये बना कार्बोकेटाइन। अब ये कार्बोकेटाइन है, ये क्या चाहता है कि पॉजिटिव है, यहां पे आगे कोई चीज लगे, वो कौन सी लगे? नेगेटिव। अब ये खाली हो गया ना, यहाँ पे, यहाँ पे तो लगा होता स्टेबल था। अब ये, ये क्या है, ये चाहता है कि मुझे कोई न्यूक्लियोफाइल आके मेरे पे अटैक करे, तो ये न्यूक्लियोफाइल आके यहाँ पे अटैक करेगा, अटैक करेगा तो ये क्या बन गया, OH लग गया। अब ये रिएक्शन की बात क्या है कि ये क्या है, एक्चुअल में ये फास्ट है, तो ये रेट डिटरमिन नहीं होने वाला। ठीक है, तो अब अगर मैं बात करूं जी रेट कैसे निकालते हैं ना, रेट ऐसे निकालते थे ना, रेट के और कंसंट्रेशन क्या लेते थे हम, अपने रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन लेते हैं। रेट कैसे निकालते थे, K into concentration of reactant. अब कंसंट्रेशन किसकी, रिएक्टेंट की। अब देखो यहां पे कंसंट्रेशन मैं किसकी लूंगा, चलो मैं इसकी लूंगा या दोनों की लूंगा, या ये लूंगा या ये लूंगा, ये नहीं लूंगा। क्यों नहीं लूंगा, क्योंकि एक्चुअल में रेट कहां से पता चल रहा है मेरे को, ये इस स्टेप से। रेट कहां से पता चलेगा, इस स्टेप से पता चलेगा। क्योंकि ये क्यों पता चलेगा, क्योंकि ये स्लो है। स्लो स्टेप हमेशा रेट डिटरमिन्ड स्टेप होता है। तो ये वाला स्टेप नहीं यहां पे आएगा, यहां पे हम इसे फॉलो नहीं करेंगे, हम किसको मानेंगे, स्टेप नंबर वन। और स्टेप नंबर वन में यहां पे रिएक्टेंट लिखना है, पर रिएक्टेंट कौन सा है, सिर्फ और सिर्फ ये आर एक्स, इसे आर एक्स भी मान सकते हैं ना, ये आर एक्स है, सपोज ये आर एक्स लिख लेते हैं, है ना, ये अल्काइल ग्रुप और ये एक्स आर एक्स। अब ये क्या है, वन, यहां पे आता है वन। अब फर्स्ट ऑर्डर क्यों कहा, क्योंकि यहां पे सिर्फ और सिर्फ एक ही रिएक्टेंट यूज हुआ, फर्स्ट ऑर्डर, मतलब यहां पे ऑर्डर ऑफ रिएक्शन निकालें, जैसे एन निकालते थे, ऑर्डर ऑफ रिएक्शन क्या आया यहां पे वन, तभी इसको क्या बोलते हैं, सब्स्टिट्यूशन न्यूक्लियोफिलिक फर्स्ट ऑर्डर। क्यों? क्योंकि यहां पे फर्स्ट ऑर्डर क्यों, यहां पे ऑर्डर ऑफ रिएक्शन जो आया हमारा वो क्या आया, वन आया। क्यों वन आया? क्योंकि यहां पे रिएक्टेंट कौन सा यूज हुआ, ओनली वन, एक ही यूज हुआ। क्यों एक यूज हुआ? क्योंकि, क्योंकि हमने दो स्टेप थे हमारे पास, ये रिएक्शन दो स्टेप में हो रही थी, ठीक है, ये नहीं लिया हमने क्योंकि ये किसमें आ रहा था, इस स्टेप में, और ये स्टेप कौन सा है, फास्ट, और ये फास्ट रेट डिटरमिन्ड स्टेप नहीं है, तो फिर कौन सा स्टेप लेंगे, फर्स्ट स्टेप। फर्स्ट स्टेप क्यों लिया? क्योंकि स्लो है, स्लो है तो वो क्या होता है, हमेशा रेट के बारे में बताएगा, रेट डिटरमिन्ड स्टेप है। अब ये रेट डिटरमिन्ड स्टेप है तो बताओ जी यहां पे क्या यूज हो रहा है, रिएक्टेंट कौन सा यूज हो रहा है, एक ही हो रहा है, यही रिएक्टेंट दिया हमने तो यहां पे यही लिखा हमने, ठीक है। तो ये हमारी कौन सी बन गई, फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन, इसे बोलते हैं substitution nucleophilic first order reaction. और ये एक चीज बड़ी इंटरेस्टिंग है, यहां पे ना अगर हम स्टेबिलिटी की बात करें ना तो हमें, हमें पता है कि tertiary then secondary then primary, सबसे ज्यादा कौन सा स्टेबल कार्बोकेटाइन होता है, टर्शरी। टर्शरी कार्बोकेटाइन हमेशा क्या होता है, स्टेबल होता है। ये मैंने बताया हुआ, आप उसकी आई बटन पे लिंक मिलेगा आपको और वहां पे आप कार्बोकेटाइन की स्टेबिलिटी के बारे में स्टडी कर सकते हो, ठीक है। तो टर्शरी कार्बोकेटाइन सबसे ज्यादा स्टेबल है। अब हर कोई बंदा क्या चाहेगा कि मैं फटाफट से क्या बनूं, स्टेबल बनूं, तो ये हमेशा चाहेगा, इसकी हमेशा इच्छा रहेगी कि मैं फटाफट बीआर को लूज करूं और फटाफट क्या बन जाऊं, टर्शरी कार्बोकेटाइन बन जाऊं, क्योंकि टर्शरी कार्बोकेटाइन सबसे ज्यादा क्या होगा, स्टेबल, क्योंकि हम किसकी तरफ जाते हैं, स्टेबिलिटी की तरफ जाते हैं। अगर कार्बोकेटाइन, अच्छा ठीक है ना, तो ये एक दो तीन, अगर ये फटाफट लूज करता है तो ये स्टेबल चीज बन जाता है, मतलब स्टेबल क्या बनता है, एक रिएक्टिव इंटरमीडिएट बनता है, उसे बोलते हैं टर्शरी कार्बोकेटाइन बनता है। टर्शरी कार्बोकेटाइन जो सबसे ज्यादा स्टेबल होता है सेकेंडरी और प्राइमरी से भी ज्यादा। तो क्यों ना ये क्या ना बने, टर्शरी कार्बोकेटाइन बने, जो क्या होता है, अगर उसकी रिलेटिव स्टेबिलिटी की बात करें प्राइमरी सेकेंडरी से, तो टर्शरी कार्बोकेटाइन हमेशा क्या होता है, ज्यादा स्टेबल होता है, ठीक है। तो यहां पे हमने क्या बात की कि टर्शरी कार्बोकेटाइन बनने के चक्कर में ये फटाफट से बीआर को लूज करेगा, जब लूज करेगा तो टर्शरी बन गया। अब जब टर्शरी कार्बोकेटाइन बना तो इसके लिए जगह बच गई, पॉजिटिव आ गया, न्यूक्लियोफाइल के लिए जगह बच गई और ये फटाफट आके यहाँ पे अटैक करेगा और यहाँ पे आके लग जाएगा, ठीक है। तो फर्स्ट क्यों बोला, फर्स्ट ऑर्डर ही क्यों बोला, इसलिए बोला क्योंकि जब हम रेट निकालते हैं K into concentration of reactant, reactant की कंसंट्रेशन टर्म लेते हैं और देखते हैं कि कितने, कितने रिएक्टेंट हमारे यहाँ पे लगे हैं, और यहाँ पे पूरा एक ही रिएक्टेंट यूज हो रहा है यहाँ पे, ठीक है, और एक रिएक्टेंट यूजर है तभी हम क्या बात करें यहाँ पे सबसे न्यूक्लियोफिलिक फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन, मतलब इसका ऑर्डर ऑफ रिएक्शन अगर निकालें, निकालते कैसे हैं, एन, इसके ऊपर कितनी कंसंट्रेशन टर्म आ रही है, वन, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे वन, तो वन क्या इंडिकेट कर रहा है कि फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन। ठीक है, तो फर्स्ट ऑर्डर बेशक ये दो स्टेप में हो रही है पर है फर्स्ट ऑर्डर, क्योंकि दो स्टेप, ये स्टेप तो लेना नहीं है क्योंकि ये स्टेप क्या है फास्ट, लेना कौन सा है स्लो, क्यों, क्योंकि वो रेट डिटरमिन्ड है, और रेट डिटरमिन्ड में क्या है सिर्फ और सिर्फ एक ही रिएक्टेंट यूज हो रहा है, और यहाँ पे एक ही रिएक्टेंट यूज किया और यहाँ पे फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन बन गई। तो मैंने टर्शरी, मैंने क्या कहा था कि टर्शरी क्यों लिया, क्योंकि शो करना था कि टर्शरी कार्बोकैटायन क्या है सबसे ज्यादा स्टेबल होता है, स्टेबल जैसे स्टेबल, क्योंकि ये तभी लूज करेगा ना फटाफट कि यार मैं फटाफट लूज करूं, ठीक है, मैं क्यों, क्योंकि मैं क्या बनने जा रहा हूं, स्टेबल बनने जा रहा हूं। स्टेबल जैसे ही बना OH को पता चला, कहता अच्छा स्टेबल है कोई नहीं, मैं आता हूं यहाँ पे, और OH ने यहाँ पे आके अटैक कर दिया और न्यूक्लियोफाइल आके, न्यूक्लियोफाइल ने आके यहाँ पे अटैक कर दिया, न्यूक्लियोफाइल सब्स्टिट्यूट हो गया। ठीक है, तो ये नहीं है कि एक ही स्टेप में ये रिएक्शन हुई है, पहले वो खुद आयनाइज हुआ, ये आर एक्स पहले खुद आयनाइज हुआ, बी आर नेगेटिव चला गया और यहाँ पे जगह बनाई, जगह जैसे बनी पॉजिटिव की, और दूसरा न्यूक्लियोफाइल आके यहाँ पे आके लग गया। तो इसे बोलते हैं सब्स्टिट्यूशन, nucleophillic Substitution reactions. कौन सी, SN1 reaction, कौन सी बोली मैंने, SN1 reaction. होप कि आपको ये SN1 reaction substitution reaction अच्छे से क्लियर हो गई होगी। हम अगले वीडियो में अब क्या डिस्कस करने वाले हैं, SN2 reaction, क्योंकि अगर मैं आज ही SN2 भी करवाऊंगा तो वीडियो काफी ज्यादा लंबी हो जाएगी। आप पहले SN1 को अच्छे से देखिए, समझिए, फिर हम आगे क्या करेंगे SN2 सब, SN2 मतलब substitution nucleophilic second order reaction. ठीक है, तो आज फिलहाल के लिए इतना ही था। हम अगले, अगले लेक्चर में दोबारा SN2 लेके आएंगे। ठीक है, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, पर aapka gurukul चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करिए। Thank you, good bye, take care.